Radhe Radhe my Math channel में आपका स्वागत है। आज की इस वीडियो में आप प्रैक्टिस करेंगे उन क्वेश्चंस की जो radius of convergence और circle of convergence पर बेस्ड हैं। इससे पहले मैंने एक वीडियो बनाया है जिसमें radius of convergence के सारे बेसिक्स को डिस्कस किया है और फाइव एग्जाम्पल्स को डिस्कस किया गया है, लेकिन वो वीडियो बहुत लंबा हो जाता है, इसलिए कुछ क्वेश्चंस मैंने इस वीडियो में लिए हैं। ओके, तो चलिए अब स्टार्ट करते हैं। देखिए इसमें क्या कहा जा रहा है, find the radius and circle of convergence of the following power series. तो हम इन सब का सीखेंगे कि कैसे निकालते हैं radius and circle of convergence. ठीक है, तो देखिए फर्स्ट सीरीज आपके सामने ये दे रखी है। तो सबसे पहले हमने क्या सीखा था कि ए एन लिखते हैं, तो यहाँ पे हमारा ए एन वाली टर्म आ गई minus three to the power n plus one upon three n. Okay, तो ए एन लिखा। फिर मैंने आपको दो फॉर्मूले बताए थे, है ना, जिसमें से एक फॉर्मूला ये था R equal to limit n tends to infinity mod a n upon a n plus one. Okay, तो अब हमने इसमें जब इसको अप्लाई किया तो ए एन की वैल्यू पुट करी upon a n plus one. अब देखो पिछले वीडियो में तो मैंने क्या किया था, ए एन लिखा था, फिर अपॉन करके ए एन प्लस वन लिखा था, यानी कि जो ए एन की वैल्यू थी उसमें एन को मैं एन प्लस वन कर रही थी। अब डायरेक्ट भी देखो आप लिख सकते हो, कैसे, जैसे मैंने क्या किया ए एन लिख दिया और अपॉन में ना, तो पता है कि अपॉन में तो वैसे उल्टा हो जाएगा, तो क्या करो इंटू और जो ए एन प्लस वन आप लिखने वाले हो उसको उल्टा लिख दो, मतलब ए एन प्लस वन क्या करोगे, एन को एन प्लस वन लिखोगे, तो इसमें क्या आएगा, जब एन को एन प्लस वन करेंगे तो क्या आएगा, माइनस थ्री की पावर एन प्लस टू, उसको नीचे लिख दिया और थ्री यहाँ पे क्या हो जाएगा एन प्लस वन, तो उसको ऊपर लिख दिया, क्योंकि अपॉन में जाके रिवर्स होगा। तो आप चाहे पहले पुट करके फिर ऊपर ले आओ या डायरेक्ट कर दो। तो मैंने अभी यहाँ पे सारे क्वेश्चन में डायरेक्ट किया हुआ है। ठीक है, तो क्या किया, ए एन लिखा और ए एन प्लस वन को इंटू में उल्टा करके लिख दिया। ठीक है, अच्छा अब क्या होगा, थ्री से थ्री कैंसिल हो गया और यहाँ पे देखिए माइनस थ्री की पावर एन प्लस टू है, ये एन प्लस वन है, तो एन प्लस वन कैंसिल होगा, एक माइनस थ्री बचेगा। फिर इसमें से हमने एन कॉमन ले लिया तो क्या हो गया, one plus one upon n हो जाएगा, एन से एन कैंसिल हो गया तो ये टर्म आ गई। ठीक है, अब इसमें लिमिट ले लें तो limit n tends to zero लेंगे, लेकिन हाँ उससे पहले मॉड लगा हुआ है, तो मॉड क्या करेगा, माइनस को पॉजिटिव बना देगा, तो ये क्या कर देगा, माइनस का जो थ्री है वो क्या हो गया, वन अपॉन थ्री हो जाएगा, है ना। और अगर हम, जैसे मैंने तो डायरेक्ट लिख दिया, अगर हम इसको अभी लिमिट नहीं लगाते तो ये क्या बन गया, वन अपॉन थ्री और one plus one upon n, ये ऐसे आ गया। ठीक है, अब अगर हम इसमें एन टेंस टू इन्फिनिटी कर दें तो वन अपॉन एन की लिमिट तो ज़ीरो होती है, जैसा कि आप जानते ही हो। तो अब क्या बचा, सिर्फ वन बाई थ्री, तो वन बाई थ्री क्या हो गई, radius of convergence. तो circle of convergence क्या हो गया, mod z less than one by three, है ना। मैंने आपको बताया था ना कि इस radius के सर्कल के अंदर सीरीज क्या होगी, कन्वर्जेंट होगी। ठीक है, अब नेक्स्ट देखते हैं। अब देखो आपको हर क्वेश्चन में कुछ ना कुछ सीखने को मिलेगा, तो बहुत ध्यान से सीखना। अब जैसे इस क्वेश्चन में देखें, अभी तक मैंने जो भी क्वेश्चन डिस्कस की पिछली वीडियो में भी, तो उसमें क्या था, z की पावर n था, कहीं भी z माइनस समथिंग की पावर n हमने नहीं लिया था। लेकिन अगर है तो क्या करें, कुछ नहीं, जैसे आप करते थे वैसे ही करेंगे, बस लास्ट में जब circle of convergence लिखेंगे तो वहाँ ध्यान रखना है। तो देखिए क्या करना है, तो पहले तो हमने ए एन लिख लिया, ए एन आपका ये आ गया है ना।
फिर अब इसमें भी देखो होल पावर मतलब फोर की पावर एन है, होल पावर पे एन नहीं है, तो मैंने क्या लगाया, यही वाला फॉर्म लगाया, a n upon a n plus one वाला, वैल्यूज़ को पुट किया तो ए एन की वैल्यू ये आ गई, a n plus one upon में था तो मैंने उल्टा करके लिख दिया, तो फोर एन को नीचे भेज दिया और एन को एन प्लस वन कर दिया, इसमें एन माइनस वन को ऊपर भेज दिया, तो एन की जगह एन प्लस वन कर दिया, तो एन प्लस वन फिर माइनस वन आ गया, तो वन से वन कैंसिल हो गया, ये फोर की पावर एन और एन प्लस वन है तो ये कैंसिल हो गया, सिर्फ नीचे क्या बचा फोर और ऊपर आ गया एन और ये था एन माइनस वन। ठीक, अब नीचे से हम एन कॉमन ले लें तो क्या हो जाएगा, एन की जगह वन और वन की जगह वन बाई एन, तो फिर एन से एन कैंसिल। ठीक है, अब limit n tends to infinity ले लें तो ये क्या हो गया ज़ीरो, तो क्या आ गया वन अपॉन फोर, तो radius of convergence क्या मिली वन बाई फोर। ठीक है, अब circle of convergence की बात करें तो पहले जब हम निकालते थे circle of convergence तो हम ऐसे लिखते थे ना, mod z less than r या mod z less than one by three, लेकिन अब क्यों लिखते थे, क्योंकि वहाँ सीरीज़ में जेड की पावर एन था, अब सीरीज़ में ये वाला है, है ना, तो जेड की जगह आप क्या लिखोगे, जेड माइनस पाई आई, तो हमने लिखा mod z minus pi i less than one by four. ठीक, तो जो हम mod z less than r लिखते थे तो मॉड जेड की जगह क्या लिख दिया हमने, जेड माइनस पाई आई, तो जो आपको यहाँ दिया है सेम आपको उठा के यहाँ लिख देना है, उसमें मॉड लगा के लेस देन आर, आर की वैल्यू वन बाई फोर है तो वन बाई फोर लिखेंगे। ठीक, नेक्स्ट देखिए, अब ये तो बहुत ही ईजी एग्जाम्पल ले लिया था, summation z plus one to the power n है ना, तो जेड के संग जो है उसको नहीं कुछ करना, तो बाहर जो होता है वो आपका ए एन होता है, तो ए एन कुछ नहीं है मतलब वन है यहाँ पे, है ना, मल्टीप्लाई में कुछ नहीं है, तो ए एन इज़ वन, तो अब obviously a n plus one भी वन ही होगा। तो हमने फॉर्मूला जब अप्लाई किया तो क्या मिला वन अपॉन वन यानी कि वन, वन की लिमिट वन, तो सिंपल, तो आर हमें क्या मिल गया वन। ठीक, तो जब आर वन है तो circle of convergence कैसे लिखा, मॉड, अब मॉड में मैंने आपको बताया ये टर्म हमें लिखनी है जिसके होल पावर एन ये रहती है, तो जेड प्लस वन का मॉड और लेस देन वन, तो ये क्या मिल गया circle of convergence. ठीक है, नेक्स्ट देखिए, अब इसमें देखो अलग अलग ऐसे एन लगे हुए हैं ना, इसीलिए मैंने इसको ले लिया था क्वेश्चन को। इसमें क्या किया, ए एन को हमने ये ले लिया, आर का फॉर्मूला ये होता ही आप जानते हो, तो फॉर्मूला मैंने रखा, ए एन की वैल्यू रखी, फिर ए एन प्लस वन में क्या किया उल्टा कर दिया, थ्री एन नीचे इसको नीचे भेज दिया, एन की जगह एन प्लस वन, इन दोनों को ऊपर भेज दिया और एन की जगह एन प्लस वन किया। अब क्या किया, अब हमने कॉमन ले लिया, क्या देखो फाइव बड़ा है ना, तो फाइव को हमने बाहर दिया, क्यों लिया अभी इसका रीज़न बताऊंगी। तो फाइव की पावर एन प्लस वन को बाहर लिया तो क्या बचा अंदर, फोर के नीचे फाइव आ जाएगा, क्योंकि इसमें तो फाइव था ही नहीं, तो four upon five four power n plus one और इसकी क्या आ गया वन। ठीक है, तो फाइव की पावर एन प्लस वन आप बाहर लेंगे तो ये आएगा। फिर भी डाउट हो तो आप इसको वापस मल्टीप्लाई कर दीजिए, आपको ये मिल जाएगा। ठीक है, अब नीचे इसमें से क्या लिया, फाइव की पावर एन कॉमन लिया, तो क्या बचा फोर अपॉन फाइव की पावर एन और प्लस वन अंदर आ गया। ठीक, और ये थ्री की पावर एन से थ्री की पावर ये जो एन है वो कैंसिल हो गई, तो क्या बचा वन अपॉन थ्री, तो ये आ गया।
ठीक है। अब यहाँ भी फाइव की पावर एन है, यहाँ भी फाइव की पावर है, तो फाइव की पावर एन से फाइव की पावर एन कैंसिल हो गया, तो क्या बचा, ये फाइव अपॉन थ्री इधर आ गया, ठीक है। अब ये जो अंदर है, आप देखो ऊपर और नीचे दोनों में फाइव फोर अपॉन फाइव की टर्म है और होल पावर में एन है, एन हो या एन प्लस वन हो, तो इसमें एन है और इसमें एन प्लस वन है। तो अब इसको मैंने क्यों लिया था, पहले फाइव की पावर ही क्यों ली थी, कॉमन फोर क्यों नहीं लिया था, अब मैं वो रीज़न बताती हूँ आपको। क्योंकि फोर अपॉन फाइव है, ये क्या है, लेस देन वन है ना, ठीक है। तो ये कितना एक्चुअली पॉइंट एट है। तो जब कोई नंबर ज़ीरो वन से अगर कम है और इसकी पावर हम बढ़ाते जाएं, जैसे पॉइंट एट है, पॉइंट एट की power one point eight, point eight की पावर में पॉइंट टू करूँगी तो क्या आएगा, पॉइंट वन टू चौंसठ, पॉइंट सिक्स फोर, तो और छोटा हो गया इससे। अब इसकी पावर में थ्री कर दूँ तो और छोटा हो जाएगा, ठीक है। तो जैसे जैसे आप इसकी पावर बढ़ाते जाओगे वैल्यू क्या है, इसको अप्रोच करेगी ज़ीरो को। तो कोई नंबर अगर वन से छोटा लेते हैं, यानी कि ज़ीरो और वन के बीच में लेते हैं, उसकी पावर आप जैसे जैसे बढ़ाते हैं that approaches to zero. तो इसीलिए हमने फाइव को कॉमन लिया, क्योंकि फाइव को कॉमन होने से ये फोर अपॉन फाइव के फॉर्म में आ गया, तो ये नंबर वन से छोटा बन गया। अब हम जब limit n tends to infinity लेंगे तो इसकी वैल्यू क्या बन जाती है, ज़ीरो, ये भी ज़ीरो, तो बचा गया फाइव अपॉन थ्री, ठीक है। आप इसको करके देखिएगा, बहुत ईजी है, कोई डाउट हो तो मुझसे पूछ लीजिएगा। तो radius क्या मिली है मुझे, फाइव अपॉन थ्री, ठीक। तो circle of convergence is mod z less than five upon three. Okay, next question देखते हैं। आ, इसमें है वन अपॉन लॉग एन की whole power n z to the power n. अब इसमें देखो ये होल पावर एन था, तो हमने कौन सा फॉर्मूला लिया है, सेकंड वाला, जो लास्ट वीडियो में मैंने आपको सिखाया था ना, तो वो हमने ये वाला फॉर्मूला लिया, one upon r limit n tends to infinity mod a n to the power one by n. तो ए एन की वैल्यू पुट कर दी, तो ये एन से एन कैंसिल हो जाएगा, पॉजिटिव तो था ही है तो मॉड हटा दिया हमने, ठीक है। अब एन टेंस टू इन्फिनिटी, तो जब एन टेंस टू इन्फिनिटी पे लॉग एन किसको अप्रोच करता है, इन्फिनिटी को। अगर आप लॉग का ग्राफ देखें तो ये कुछ ऐसे करके बनता है, है ना, ऐसे करके कुछ बनता है ये, तो ये इन्फिनिटी को अप्रोच करेगा, तो इन्फिनिटी को अप्रोच करेगा तो वन अपॉन इन्फिनिटी क्या हो जाएगा, ज़ीरो। तो वन अपॉन आर की वैल्यू तो ज़ीरो आ गई, तो जब वन अपॉन आर ज़ीरो है तो आर क्या हो गया, इन्फिनिटी, ठीक है। तो अब जब ये आर इन्फिनिटी है तो circle of convergence क्या हो गया, mod z less than infinity, ठीक है। अब लास्ट क्वेश्चन देखते हैं, बहुत आसान है ये भी। इसमें भी देखो होल पावर एन थी तो ऑब्वियस है हमें ये वाला फॉर्मूला लगाना था, तो हमने लगाया ए एन की वैल्यू पुट कर दी, होल पावर एन था, एन से एन कैंसिल तो ये आ गया, और पॉजिटिव ही है तो मॉड भी हटा दिया हमने, ठीक है। अब इसमें हाईएस्ट पावर कॉमन ले ली तो एन क्यूब कॉमन ले लिया, तो जब एन क्यूब कॉमन लिया तो क्या बचा, two three upon sorry thirty four n, तो नीचे एन क्यूब जाएगा, है ना, थर्टी फोर एन और एन क्यूब कॉमन लिया है तो या ऐसे समझ लो एन तो एक था ही, इसमें एन बाहर आ गया और हमें एन क्यूब लिया है ना, तो इसके नीचे हमने किसका डिवाइड कर दिया, एन स्क्वायर का। ये ऐसे समझ लो एन क्यूब कॉमन लिया था तो थर्टी फोर एन अपॉन में एन क्यूब आ गया, एक एन कैंसिल होके क्या बचा, thirty four upon n square, ठीक। अब इसमें से एन क्यूब कॉमन लिया तो इसमें था ही नहीं, तो उसके नीचे सीधे एन क्यूब आ गया। इसमें एक एन था तो इसलिए एन स्क्वायर आया था, इसमें तीनों ही एन थे, एन क्यूब था तो इसमें कोई भी नीचे एन नहीं आया, ठीक है।
फिर नेक्स्ट में किया डिनोमिनेटर में, तो यहाँ से एन क्यूब लिया तो क्या बचा वन, इसमें लिया तो सेवन अपॉन एन क्यूब आ गया, ठीक है। तो इस तरीके से आपने ये किया। अब ये कैंसिल हो गया, लिमिट लेंगे एन टेंड्स टू इन्फिनिटी, तो ये जीरो बना, ये जीरो, ये जीरो, तो क्या बचा टू अपॉन वन यानी कि टू। तो radius of convergence के लिए हमें क्या मिला, वन अपॉन आर की वैल्यू हमें क्या मिली टू, है ना। आप ये मत कह देना कि radius of convergence टू है, नहीं, ये वन अपॉन आर है, तो आर कितना हो गया वन बाई टू, ये ठीक। तो radius of convergence is one by two, ठीक है, इसको ध्यान रखिएगा। तो circle of convergence क्या हो गया, mod z less than one by two, okay. अब इस पर मैंने कुछ होमवर्क के क्वेश्चंस लिखे हैं, इसके आंसर्स भी लिखे हैं, प्लीज़ आप इसको करके देखिएगा। I hope आपको ये अच्छा लगा होगा, टॉपिक समझ आया होगा। मुझे कमेंट करके, लाइक शेयर करके बताइएगा। अच्छा लगा है तो शेयर भी करिए दोस्तों के साथ, जिससे उनकी मदद हो सके उनके एग्जाम टाइम में। Wish you all the best, take care, Radhe Radhe.